हेलो बच्चा लोग, this is Gopal sir and welcome to Edu Boosters. Sorry हम आप लोगों को डेली वीडियो नहीं दे, दे पा रहे हैं, कुछ प्रॉब्लम हो जा रहा है बच्चा ऐसा कि हम फंस जा रहे हैं जिसके कारण डेली नहीं दे पा रहे हैं, लेकिन फिर भी हमारा गैप नहीं हो रहा है। लगभग एक दिन के अंतराल पे हम आपको वीडियो हमेशा प्रोवाइड कर रहे हैं और हमको उम्मीद है कि हम बहुत फास्ट भी चल रहे हैं। उम्मीद क्या मतलब आप लोगों को उम्मीद ये होना चाहिए हम बहुत फास्ट चल रहे हैं। और आपका ये बता दें कि एक एनिमल लगभग आज कंप्लीट, यानी आपका एक एनिमल हमने कंप्लीट कर दिया है। ये Trypanosoma हम ख़त्म कर देने वाले हैं। इसके बाद जो स्टार्ट होगा नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे। फिलहाल में आज इसको हम एंड कर देते हैं, then हम क्लास पे चलते हैं। Then नहीं, वैसे ही हम क्लास पे चलते हैं। फिलहाल में बात कर लिया जाए, Trypanosoma की बात हो रही है। Trypanosoma के बारे में हमने बता दिया, उसकी external morphology, general character, classification, उसके बाद हमने उसके बारे में जो डायग्राम था स्ट्रक्चर और एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी, उसकी लाइफ साइकिल ह्यूमन में, ह्यूमन के बाद सीसी फ्लाई में, ये हमने सब कुछ दे दिया। आप हमारे आई बटन पे क्लिक करके उसको पा सकते हैं। और जो playlist आपको चाहिए तो एंड तक आप हमारे बने रहिए, एंड में आपको हमारे वीडियो की playlist मिल जाएगी। अगर जो बच्चे सिलेबस नहीं पाए हैं वो हमारे एंड में सिलेबस भी पा सकते हैं, या फिर आई बटन पे दोबारा देखें तो आपको मिल जाएगा। आई बटन पे सिलेबस भी आप जाके वहाँ देख सकते हैं। और बच्चे आप लोग नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दो और नोट्स प्लीज शेयर सब्सक्राइब की बात अपनी जगह है, वो चैनल की ग्रोथ है वो अपनी जगह है बेटा। बहुत अच्छा लग रहा है, आप लोग बहुत अच्छे से हमारे चैनल को ग्रोथ करा रहे हो, बहुत जल्दी हमने ग्रोथ किया आप लोगों की वजह से। आप लोग प्लीज़ नोट्स जरूर बनाइए यार, क्योंकि इस लॉकडाउन में बच्चा कोई कोचिंग, कोई कॉलेज, कहीं से कोई सपोर्ट बच्चों को नहीं मिल रहा है। हम ये देख रहे हैं बहुत से बच्चे ऐसा फेस कर रहे हैं, डेली कॉल आ रहा है, डेली मैसेज आ रहा है, कमेंट आ रहा है, बच्चा उनको नोट्स नहीं मिल पा रहा है। सो आप लोगों को अगर हम फ्री में क्लास दे रहे हैं, लेक्चर दे रहे हैं, नोट्स दे रहे हैं, तो प्लीज़ आप लोग बनाते रहिए। और शायद ये भी हम कह सकते हैं कि आप लोगों का जो वीडियो लेट हो रहा है, हमारे पास ऑलरेडी नोट्स हैं, हम कई सालों से बीएससी को चला रहे हैं। हाँ, ऑनलाइन नहीं चलाते थे वो अपनी जगह है, लेकिन फिलहाल में अब हम नोट्स में बहुत सारे परिवर्तन करके ला रहे हैं जो एग्जाम के बेसिस से बहुत इंपॉर्टेंट है। सो प्लीज़ आप लोग नोट्स को ज़रूर बनाएं। हाँ, कुछ बच्चे जो हमारे पहले से हैं उनके पास मेरा पुराना नोट्स होगा तो उससे कंपेयर जरूर करें, लेकिन ये नया नोट्स आप लोग बनाते रहिए क्योंकि हमने बहुत सारे चेंजेस किए हैं, तो हो सकता है आप लोगों को थोड़ा प्रॉब्लम फेस करना पड़े। तो बेटा आप लोग भी नया नोट्स बना लीजिएगा, जो पुराने बच्चे हैं उनके लिए सजेशन है। हम यहाँ क्या पढ़ेंगे इस वीडियो में बेटा, disease, symptom, diagnosis, treatment. Spelling mistake होगा तो आप लोग सुधार लीजिएगा, इतना तो हमारा नॉर्मल सी बात है हमारे लिए। फिर प्रिवेंशन, हम लोग इसमें पढ़ेंगे क्या, जो बीमारी Trypanosoma से क्या बीमारी होती है, इसके क्या लक्षण हैं, इसका परीक्षण कैसे किया जा सकता है, इसको रोका कैसे जा सकता है, इससे बचा कैसे जा सकता है। तो जरा हम देख लेते हैं यहाँ पे हमारे पास क्या है नोट्स।
डिजीज जो है ये Trypanosoma गैम्बियंस काज, कौन सी डिजीज काज करती है, उसका नाम क्या है? अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस। पहले से ही चला आ रहा है आप लोगों को, हमारी उम्मीद से जब से हम पढ़ा रहे हैं आप लोगों को ये एकदम तैयार हो गया होगा बेटा कि जो सीसी फ्लाई है वही ये डिजीज काज करती है। और होता किसके द्वारा है? Trypanosoma गैम्बियंस के द्वारा होता है। क्या होता है? अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस। ये हमने बीसों बार बताया, आपको तैयार हो गया होगा। This disease also known as Gambiense trypanosomiasis, इसको ऑलरेडी क्या बोलते हैं? Gambiense trypanosomiasis. This disease transmitted by tsetse fly. Overall clear? क्योंकि यहाँ पे कुछ है ही नहीं। हमने बोला क्या, गैम्बियंस जो Trypanosoma गैम्बियंस है ये किसके द्वारा होता है? अब यानी ये कर, इससे होता क्या है? स्लीपिंग सिकनेस होता है। इसको बोला क्या जाता है? गैम्बियंस ट्रिपैनोसोमेसिस नाम से भी बोला जाता है। ये ट्रांसमिट किसके द्वारा होते हैं? सीसी फ्लाई के द्वारा। तो I hope आप लोगों को ये डिजीज वाली पॉइंट एकदम क्लियर हो गई होगी। नेक्स्ट पॉइंट पे हम चलते हैं बेटा, सिम्टम्स। सिम्टम्स में क्या है कि parasite swim in the blood by Trypanosoma. Sorry कुछ चला गया, सॉरी जस्ट अ मिनट, कोई नहीं कोई नहीं, चलिए। तो यहाँ पे बात आती है parasite swim in the blood. ये ऑलरेडी सीसी फ्लाई क्या करती है, जो ही सक करने आती है ह्यूमन ब्लड को, तो वहां पे वो अपने सलाइवा को छोड़ देती है, जिसमें मक्खी के अंदर मौजूद कौन सी स्टेज, आप लोग बताएंगे कमेंट में कि वो कौन सा स्टेज जो मक्खी के सलाइवरी के साथ, सलाइवा के साथ ह्यूमन बीइंग के ब्लड में चला जाता है, और ब्लड में जाने के बाद ये इधर उधर स्विम करता है, और स्विम करने के बाद इन्वेड कर जाता है, अंदर घुस जाता है, धस जाता है लिम्फेटिक ग्लैंड में। और कारण क्या वहां पे होता क्या है, इसमें अंदर जाने के बाद वो ग्लैंड स्वेल कर जाता है, स्वेल कर जाता है। जैसे एलिफेंटासिस आप लोग देखे होंगे, हाथी पांव जिसको बोलते हैं डिजीज, जहां पे पैर फूल जाता है, तो वहां पे ऐसी बात होती है, लेकिन ऐसा यहां नहीं है, इससे थोड़ा, उससे थोड़ा सा कम, लेकिन ऐसा ही दिखलाई देता है। Sleeping sickness is caused when the parasite, ये कैसे दिखलाई देता है, कब होता है? When the parasite invade cerebrospinal fluid. एकदम पॉइंट याद करने वाली है बेटा, ध्यान देना एकदम। ये कब अपने लय में होता है और कब ये होता है, कब दिखलाई देता है, कब समझ में आता है, जब ये सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड यानी सेंट्रल नर्वस सिस्टम में एंट्री मार चुका होता है। सेंट्रल नर्वस सिस्टम में जो ही एंट्री मारता है, जो हमारे अंदर सिरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड होता है उसमें ये चला जाता है। और इसकी जो मेन लक्षण है ये इरेगुलर फीवर है, यानी न रुकने वाली फीवर। आज आई, हमने दवा लिया, फिर दो चार दिन रुक गई, फिर चार दिन बाद फिर स्टार्ट, फिर चार छः दिन बाद फिर, मतलब ये कंटिन्यू आ रहा है जा रहा है आ रहा है जा रहा है। वैसे तो नॉर्मल सबको आ रहा है जा रहा है, कोरोना का भी लक्षण है, लेकिन ये कोरोना वाली बात आप लोग मत कर लेना, कोविड नाइन्टीन यहाँ पे नहीं है बेटा। ये बात हो रही है किसकी, Trypanosoma की। तो फीवर इतना बदनाम हो चुका है कि लगभग हमको लगता है कोई भी बीमारी, यहाँ तक कि अगर बच्चे को थप्पड़ भी मार दो तो फीवर आ जाता है। तो ये सिम्टम्स बड़ा नॉर्मल सा हो चुका है कि फीवर जरूर आएगा कोई बीमारी हो, लेकिन बात हम अगर ट्रिपैनोसोमियासिस की करेंगे तो यहाँ पे स्टार्टिंग में क्या हो जाता है, फीवर हो जाता है और इरेगुलर कंटिन्यू चलता रहता है, कभी आएगा कभी जाएगा। और भी कुछ इसके लक्षण हैं, क्या क्या है जरा देख लेते हैं। वीकनेस है बच्चा, कमजोरी हो जाएगी शरीर में, ये तो सब जानते हैं, बीमार होगे, खाओगे नहीं कमजोर हो जाओगे, खाओ पियो मोटे हो जाओ तगड़े हो जाओ। लॉस ऑफ वेट, भाई दुबले पतले हो जाओगे तो वेट तो घट ही जाएगा, भाई हमारी तरह हो जाओगे एकदम दुबले पतले तो थोड़े से वेट में कमी आएगी कि नहीं, ये मत कहना कि आप वेट में कमी नहीं है हमारे। हाँ, तो देन आता है एनीमिया। एनीमिया क्या है कि ए, ए फॉर एब्सेंट, नेमिया मतलब यहाँ ब्लड की जो बात हो रही है वो ब्लड सिकुड़ से जाएंगे और ब्लड में कमी आने लगती है बेटा। Anaemia, increase pulse rate, pulse rate धक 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 धक, वो धड़कन धक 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 जो चलती है वो वाली, बहुत बार आप लोगों की धड़कनें बढ़ी होंगी तो वो मत समझिएगा कि उस समय आप लोगों को क्या हुआ, ट्रिपैनोसोमियासिस हुआ था, वो धड़कन अलग होती है, आप लोग समझ गए होंगे कौन सी धड़कन। लेकिन यहाँ अगर धड़कनें बढ़ रही हैं तो क्या हो रहा है, ट्रिपैनोसोमियासिस, ये इसका लक्षण है बेटा। हेडेक, सर दर्द, बच्चे तो डेली फेस कर रहे हैं, व्हाट्सएप पे आज मैसेज नहीं आया, सर दर्द, बहुत ज़्यादा सर दर्द, मैसेज दिन भर आ रहा है उसका सर दर्द, तो वो वाला सर दर्द नहीं, ये बीमारी वाला सर दर्द बेटा। हेडेक मतलब यहाँ पे सर दर्द बढ़ जाता है। देन बात आती है ड्यूरिंग स्लीपिंग सिकनेस, यानी जब ये चल रहा होता है बीमारी, पेशेंट अल्टीमेटली डाइड, वो अचानक से मर भी सकता है, कोमा में जा सकता है। एक बड़ी इंटरेस्टिंग पॉइंट है जो हम डायरेक्टली आपको बोल दें, ये जिंदा है तो इतनी लक्षण को अपने दिखा रहे हैं, मरने के बाद भी बड़े खतरनाक हो जाते हैं बेटा। क्या करते हैं, ये जब मर जाते हैं तो होता क्या है कि वहां पे एक्युमुलेट करने लगते हैं, एकत्रित होने लगते हैं, जिसके कारण गांठें बनने लगती हैं। मान लो ब्रेन में है तो वहां पे एक्युमुलेट करेंगे, या नर्वस सिस्टम में कहीं पहुंचे हैं तो वहां पे एक्युमुलेट करेंगे और प्रॉब्लम क्रिएट कर देते हैं कि व्यक्ति कोमा में जा सकता है, ब्रेन हेमरेज हो सकता है। ऐसी स्थिति ये करते हैं, जो ही मरेंगे, मरने के बाद ये एकत्रित होने लगेंगे, एक जगह जाके एक्युमुलेशन होने लगेगा इनका, और जिससे प्रॉब्लम क्रिएट कर देंगे, यानी सर्कुलेशन अच्छे से होगा नहीं तो कुछ भी होने के लिए चांस बन सकता है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं आगे।
आगे हम चलते हैं डायग्नोसिस की तरफ। डायग्नोसिस यानी इसका परीक्षण किया जाए। जब हम इसको लैब में ले जाते हैं, I mean laboratory में ले जाते हैं, तो क्या होता है, Trypanosoma में भी डिटेक्टेड। इसको हम डिटेक्ट कैसे कर सकते हैं? ब्लड फिल्म के जरिए, यानी फ्रेश या स्टेन ब्लड फिल्म जो होता है उसके जरिए, या फिर हम इसको कहाँ देख सकते हैं, इनलार्ज्ड लिम्फ ग्लैंड, यानी कि लिम्फ ग्लैंड में या तो हम इसको देख सकते हैं या ब्लड फिल्म में हम देखेंगे तो इसको डायग्नोसिस करके, परीक्षण करके हम निकाल सकते हैं कि Trypanosoma कैसा दिखता है या कहाँ है। फिर हम प्रिवेंशन एंड कंट्रोल की तरफ आते हैं बच्चा। तो tsetse fly can be reduced by chemical agent, यानी इसको घटाया जा सकता है। पहले तो सीसी फ्लाई को ही मार दो। एक सिंपल सी बात भाई, अगर हम आपको किसके लिए क्या बताएं, कोई ऐसा आप एग्जाम्पल बताओ, जैसे हाँ कोई एग्जाम्पल सिंपल सा एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। अगर हम किसी व्यक्ति को जल के बिना मारना चाहते हैं तो उस एरिया से जल के जितने स्रोत हैं उसी को हटा दें, जल के बिना मर जाएगा ऑटोमेटिक, क्योंकि जल का स्रोत हटा देने से जल उसके पास जाएगा नहीं और वो मर जाएगा। सेम वैसे ही बेटा, जब हम Trypanosoma को जो लेके इधर उधर कर रहा है ट्रेवल, उसी को मार दें, I mean CC fly को ही रिड्यूस कर दें, घटा दें या मार दें केमिकल के द्वारा। जैसे मक्खी या मच्छर को कैसे मारते हैं केमिकल का छिड़काव करके, वैसे ही अगर हम इसको किसी केमिकल का छिड़काव करके अगर मार दे रहे हैं, जैसे इंसेक्टिसाइड्स होता है, पेस्टिसाइड्स, ये सब छिड़काव किए जाते हैं ना, अगर छिड़काव करके इसको हम मार दें तो ऑलरेडी हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, Trypanosoma को रोक सकते हैं फैलने से। Trypanosoma can be reduced by killing the, इसको कैसे घटाया जा सकता है, by killing the vector. Tsetse fly जो है यही वेक्टर है, इसी को मार दो with the help of insecticide. Simple सी बात है। आप लोगों को अगर कोई चाहे कि zoology का क्लास ना मिले तो हमारा मोबाइल तोड़ दे, हमारा कैमरा तोड़ दे, माइक तोड़ दे, हमारे साथ चैनल में कोई प्रॉब्लम कर दे, तो आपको क्लास नहीं मिलेगा, क्योंकि आपके क्लास का वाहक कौन है, आपको ये क्लास कौन दे रहा है? गोपाल सर। अगर हम ही ना दें, हमको कोई यहाँ से हटा दे, तो क्या यहाँ कपिल शर्मा का कॉमेडी शो चलाएंगे कोई आके? नहीं ना, आपको तो क्लास से मतलब है बच्चा। तो यहाँ पे वही सेम प्रॉब्लम है कि अगर मक्खी को ही हटा दिया जाए तो ये Trypanosoma को फैलाएगा कौन? सिंपल सी बात है। तो इसके लिए यूज क्या होता है, कुछ इंसेक्टिसाइड यूज होते हैं, जैसे डीडीटी है, फुल फॉर्म लिख देना आप लोग, बीएससी का लिख देना, और ये तो जान ही रहे गैमेक्सिन, नहीं मालूम है, डाइक्लोरो डा, अब याद आया ना, डाइक्लोरो डाईफ्लोरो, अब आप लोग बताओगे, हम पूरा नहीं बताएंगे, बेंजीन हेक्साक्लोराइड जो भी है जैसा भी है आप लोग बताओगे। फिर नेक्स्ट है the fly can be reduced by various method, यानी इस मक्खी को बहुत सारे मेथड के द्वारा घटाया जा सकता है। Injection of suramin every two और थ्री मंथ, Are more effective for this parasite. यानी सुरामिन का इंजेक्शन लेते रहें दो या तीन महीने पे वहाँ के लोग जहाँ पे ऐसी बीमारी होती है जिससे ये नहीं आ सकता। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे मक्खी को मारना, कुछ वहाँ पे छिड़काव करना जिससे मक्खी आ ही ना पाए और इसको रोक दिया जाए। तो रोका किसको जा सकता है? Trypanosoma के फैलाव को, क्योंकि हमें अभी यहाँ क्या पढ़ना है बेटा? कंट्रोल, प्रिवेंशन, रोकथाम। चलते हैं हम आगे नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बेटा, चलें। अब हम बात करते हैं बेटा ट्रीटमेंट की। यानी अगर कोई बीमारी से आप पीड़ित हो तो ट्रीटमेंट होना ज़रूरी है, आपका इलाज होना ज़रूरी है। मतलब आपको कुछ ना हो, भगवान ना करे कि ऐसा आप किसी भी बच्चे के साथ हो। चलते हैं हम यहाँ पे फिलहाल में ट्रीटमेंट की तरफ। The treatment of Trypanosoma और स्लीपिंग सिकनेस, यानी ये जो ट्रिपेनोसोम से होने वाली बीमारी है स्लीपिंग सिकनेस, इसका इलाज कैसे किया जा सकता है। सफर्ड पर्सन जिसके अंदर ये सफर्ड कर रहा है, आर एस फॉलोज दिया हुआ है कि कुछ प्रोसेस को अपना के हम इसको रोक, रोक सकते हैं। इसमें है सुरामिन सोडियम ले सकते हैं, बायर 205, देन है एटॉक्सिल एंड ट्राइपरसेमिड, जैसे Trypanosoma नाम से ही बना है ट्रीपरसेमिड, ट्रीपरसेमिड है। देन, अ, फिर आता है have been used in early stage of disease, यानी जब स्टार्टिंग अवस्था में, स्टार्टिंग अवस्था में कोई भी बीमारी हो ना, अगर अच्छे से इलाज कर लिया जाए, उसका, उसकी जानकारी हो जाए और उसके लिए नॉर्मल दवा भी अगर हम लोग शुरू कर दें तो रोका जा सकता है। लेकिन जब कोई भी बीमारी खतरनाक अवस्था में पहुंच जाए तो उसको रोकना इम्पॉसिबल है। जैसे अभी कोविड नाइन्टीन जो चल रहा है, इस दौरान अगर हम लोग खुद को अपने आप को सेफ रखें ना, फालतू मतलब आओ जाओ हर जगह अपना काम करो, क्यों नहीं करोगे, लेकिन पहले भी हम लोग, अ, जैसे रहते थे आज भी वैसे ही रहते हैं। लेकिन कुछ लोगों में ये होता है ना, कहीं भी हाथ लगा देते हैं, किसी को टच कर लेते हैं, बेवजह का हाथ मिला, अरे क्या हाथ मिला ले रहे हो, क्या हाथ मिला के कर लिए, तो उस चीज़ से बचे रहो, अपने काम से काम रहो। क्या जरूरी है दस लोगों से मिलके आना? जाओ मिलो, हंसो खेलो, बात करो, लेकिन एक सावधानी बरतो, देखो खुद ही बीमार नहीं होगे। ये कोविड नाइन्टीन क्या, ये कोरोना क्या, बहुत से ऐसे इन्फेक्टेड पर्सन होते हैं जो कई बीमारियों को लेकर चलते हैं, हम लोग उसको कैरी करके अपने घर पे लाते हैं, तो उससे भी बचा जा सकता है यार। तो एक बीमारी नहीं, बहुत सारी बीमारियों से हम लोग बच सकते हैं, खुद को बस सेफ रखें। ऐसे कोविड कोविड तो आते जाते रहेंगे, लेकिन खुद को सेफ रखना है तो सफाई से रहो, हर कहीं हाथ ना लगाओ। अरे अपने काम से बाइक उठा, ये राइड करके जाओ, जहाँ जाना है उतरो, अपना काम करो, भौकाल बना के निकलो, क्या जरूरी है। चलो टॉपिक पे आते हैं।
तो यहाँ पे हमने बोल दिया बेटा कि स्टार्टिंग स्टेज में ही इन सबका अगर इंजेक्शन या टेबलेट या कैप्सूल ले लिया जाए तो हम रोक सकते हैं इसको कुछ, कुछ हद तक, या फिर लॉस कर सकते हैं, यहाँ पे खत्म भी कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट में है, ये पॉइंट है बेटा, हम ऐसे पॉइंट कर देते हैं, आप लोग ध्यान दीजिएगा, ये कुछ और नहीं है, ये पॉइंट हम पॉइंट का मार्क ऐसे कर, किया करते हैं। Orsamin also effective when disease related to central nervous system. जब सेंट्रल नर्वस सिस्टम से ये रिलेट कर रहा होता है, वहां तक भी पहुंच जाता है, तो हम ओरसामीन अगर ले, ओरसानिन अगर ले लें तो शायद उस, उस समय भी रोका जा सकता है। अब हम बात करेंगे, एक क्वेश्चन आता है बेटा, तो ये हमारी टॉपिक खत्म हो गई जहां पे हमने अभी डिस्कस किया disease, symptom, diagnosis, treatment, prevention. लगभग क्वेश्चन में पूछ दिया जाता है लगभग पेपर में, तो आप उसको तैयार कर लेंगे। एक क्वेश्चन हमारी तरफ से रहेगा बेटा, हम बहुत सारी चीज़ों को यहाँ पॉइंट आउट कर दे रहे हैं, यह आपके लिए होमवर्क है, क्योंकि इतना पढ़ाने के बाद आप क्या कर रहे हो। तो जरा हम एक प्रश्न दे रहे हैं जो इम्पॉर्टेंट भी है, और कह दो तो यही चीज़ लाइफ साइकिल भी है, लाइफ साइकिल का ही दूसरा रूप है। जरा पॉलीमार्फिज्म ऑफ Trypanosoma को देख लिया जाए। ऑलरेडी आप जानते हो कि ये डाइजेनेटिक होते हैं, इनकी जो लाइफ होती है पहली होस्ट कौन सा है, ह्यूमन है। आप लाइफ साइकिल में पढ़े होगे, कहोगे अरे सर ये तो पढ़े, हाँ बेटा वही चीज है। दूसरा क्या है, सीसी फ्लाई में कंप्लीट होता है। ये क्वेश्चन घुमा देता है, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। जो ह्यूमन में कंप्लीट होता है, पहला स्टेप होता है लॉन्ग सिलेंडर फॉर्म, दूसरा होता है बेटा कौन सा, पहली अवस्था हमने बोला लॉन्ग सिलेंडर फॉर्म, दूसरा कौन सा इंटरमीडिएट फॉर्म, तीसरा कौन सा है शॉर्ट स्टम्पी फॉर्म। तीनों अवस्थाओं के बारे में आपको नोट्स बनाने हैं। फिर बात आता है long slender form. Tsetse fly में पहली पॉइंट लॉन्ग सिलेंडर फॉर्म, जहां पे ये ह्यूमन बीइंग से शॉर्ट स्टम्पी से एंट्री करता है मक्खी के अंदर, तो लॉन्ग सिलेंडर फॉर्म में होता है। ये लॉन्ग सिलेंडर फॉर्म जो है सलिवरी ग्लैंड में मक्खी के पहुंचता है, यानी ये कहाँ है, मिडगट में है, ये सलिवरी ग्लैंड में है, वो उस समय क्राइथीडियल फॉर्म, और ये क्राइथीडियल फॉर्म सलिवरी ग्लैंड में ही मेटासाइक्लिक फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, और ये मेटासाइक्लिक फॉर्म फिर एंट्री करता है ह्यूमन बीइंग में। तो ये साइकिल कहीं ना कहीं आप देख रहे हो ऐसे एरो बन गया ना बेटा, इधर से इधर, इधर से इधर, ये चल रहा है, तो ये लाइफ साइकिल ही हो गया ना। क्लियर है? ये लाइफ साइकिल का ही दूसरा रूप है जिसको कभी-कभी एग्जाम में घुमा देता है और बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। होता क्या है, पॉलीमार्फिज्म पूछ देता है, आप इसका अलग से नोट्स बनाएंगे क्योंकि ये मक्खी के बारे में पर्सनली दिया है, वहाँ क्लास के बारे में था या मक्खी के बारे में दिया है, तो आप इसको जरूर पॉइंट आउट कर लें। और जितने लोगों को शेयर कर सकते हैं शेयर करिए, नए हैं तो सब्सक्राइब करिए। Trypanosoma का क्लास हुआ।